अस्सलाम वालेकुम। आज हम कीमा भरी कचौरियाँ बनाने वाले हैं, जो आप बहुत आसानी से घर में तैयार कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कचौरियाँ बनाने के लिए हमें सबसे पहले इसकी डो तैयार करनी होगी, जिसको बनाने के लिए मैंने यहाँ दो कप मैदा, हाफ़ टी स्पून नमक और थोड़ा सा मेल्टेड घी लिया है। नमक को मैदे में ऐड करने के बाद थोड़ा थोड़ा करके घी ऐड करेंगे और हाथों से मसलेंगे ताकि घी अच्छी तरह से पूरे मैदे में जज्ब हो जाए। हमें सिर्फ इतना ही घी इस्तेमाल करना है जितनी हमें ज़रूरत होगी, पूरा घी इस्तेमाल नहीं करना। घी को मैदे में थोड़ा थोड़ा ऐड करने के बाद मुट्ठी की मदद से दबाएंगे। अगर मुट्ठी में इस तरह से मैदा इकट्ठा हो जाए तो इसका मतलब आपने घी बिल्कुल परफेक्ट ऐड किया है। हमें इससे ज़्यादा घी ऐड नहीं करना, बस इतना ही ऐड करना है। इसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी लेकर इसकी हार्ड डो तैयार करेंगे। डो तैयार करने के बाद इसे हम आधे घंटे के लिए रेस्ट देंगे ताकि ये सेट हो जाए। हमारी डो सेट होगी तो हम इसकी स्टफिंग तैयार कर देंगे। स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ हाफ़ के जी चिकन का कीमा लिया है। इसके अलावा एक छोटी प्याज जिसे छोटा छोटा काट लिया है और कुछ मसाले हैं जिनमें एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, एक टीस्पून कुटा हुआ धनिया, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा और हाफ़ टी स्पून नमक है और थोड़ा सा घी। आप घी या ऑयल दोनों में से कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें बिल्कुल थोड़ा सा इस्तेमाल करना है, बहुत ज़्यादा घी नहीं लेना। ऑयल में प्याज को ऐड करने के बाद कुछ देर के लिए हल्की सी भुनाई करेंगे और इसके बाद इसमें कीमा ऐड कर देंगे। कीमा ऐड करने के बाद तमाम मसाला जात भी ऐड कर देने हैं और फिर इसके बाद इसकी भुनाई करनी है। हमें कीमे की भुनाई इतनी देर तक करनी है जब तक ये अच्छी तरह से पक ना जाए और इसमें से तेल निकल ना आए। क्योंकि ये चिकन का कीमा है इसलिए ये जल्दी पक जाएगा, तकरीबन पाँच से सात मिनट में ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। लेकिन अगर इसकी जगह बीफ या मटन के कीमा होता तो इस इसको पकने में ज़रा ज़्यादा टाइम लगता। अच्छी तरह से भुनाई करने के बाद हमारी स्टफिंग भी अब रेडी हो चुकी है। अब हम इसे ठंडा कर लेते हैं। कचौरियाँ बनाने के लिए यहाँ मैंने कुछ मेल्टेड घी लिया है। इसमें हम एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर और दो टेबलस्पून मैदा ऐड करेंगे। इसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और गाढ़ी सी पेस्ट तैयार कर लेंगे। दूसरी तरफ हमारी डो भी सेट हो चुकी है। अब हम इसके छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे और रोटियाँ बेल लेंगे। रोटी बेलने के बाद अब हम ब्रश की मदद से इस पर घी वाली पेस्ट फैला देंगे। अच्छी तरह से चारों तरफ फैलाने के बाद इस पर खुश्क मैदा छिड़क देंगे और फिर आमने सामने से फोल्ड कर देंगे। इसके बाद फिर से इस पर घी वाली पेस्ट और खुश्क मैदा छिड़केंगे और फिर दोबारा से इसे फोल्ड कर देंगे। आखिरी स्टेप में भी आपने इसी तरह से घी लगाना है और फिर इसके ऊपर से मैदा छिड़कना है और फिर इसके बाद दोबारा से फोल्ड कर देना है, जिस तरह से आप देख रहे हैं। बस इसी तरह से आपने तमाम तैयार कर लेनी है और फिर इन्हें साइड पर रख देना है।
हमने तमाम पेड़ों को इसी तरीके से रेडी कर लेना है और इसके बाद दोबारा से इसे बेलना है। अब हम टैप करते हुए इन्हें दोबारा बेलेंगे और स्क्वायर शेप की एक रोटी तैयार कर लेंगे। मैं यहाँ बड़ी कचौरियाँ बना रही हूँ। अगर आप छोटी बनाना चाहते हैं तो छोटे पेड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इस रोटी को बेलते हुए हाफ कर लें और इसी को दरमियान में से काट के दो कचौरियाँ भी तैयार कर सकते हैं। रोटी को तैयार करने के बाद अब हम इसमें कीमा रखेंगे और फिर इसके चारों कोनों को पकड़कर आपस में मिला देंगे और प्रेस करते हुए जोड़ देंगे। किनारों को जोड़ने के लिए आप पानी का इस्तेमाल करें ताकि ये अच्छी तरह से आपस में बंद हो जाएं और खुले ना। चारों कोनों को जोड़ने के बाद फिर बाकी के चार कोनों को भी आपस में पकड़कर आपस में मिला दें। सब कोनों को आपस में मिलाने के बाद एक पोटली की शेप दे दें और फिर इसे घुमाते हुए ऊपर से प्रेस कर दें। बस इसी तरह से हमने तमाम कचौरियाँ तैयार कर लेनी हैं। मैं एक दफ़ा और आपको एक तैयार करके दिखाती हूँ। चारों तरफ से पानी लगाएंगे और फिर इसी तरह से चारों कोनों को पकड़कर आपस में मिला देंगे। तमाम किनारों को प्रेस करते हुए आपस में जोड़ देंगे और फिर एक पोटली की शेप दे देंगे। हमारी तमाम कचौरियाँ रेडी हो चुकी हैं। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। फ्राइंग के लिए मैंने यहाँ घी का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी में फ्राई करने से इसका रिज़ल्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। हमें फ्लेम को बहुत तेज़ नहीं रखना, बल्कि इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है ताकि ये अंदर से अच्छी तरह से पक सके। साथ साथ आपने इसके ऊपर घी डालते रहना है ताकि इसके अंदर की लेयर्स खुल जाएं। इस तरह से ऑयल डालने से इसके अंदर की लेयर्स अच्छी तरह से खुलेंगी और ये ज़्यादा अच्छी और Crispy तैयार होंगी। पहले एक साइड से तैयार करें और फिर इसकी आहिस्ता से साइड पलट दें। अगर इन्हें खुले घी में कढ़ाई में फ्राई किया जाता तो इनका रिज़ल्ट और भी अच्छा आता। हमारी कचौरियाँ रेडी हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल बाज़ार जैसी लग रही हैं और बहुत ही Crispy बनती हैं। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी तमाम आने वाली videos का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। खुश रहें, आबाद रहें, दूसरों का भी ख्याल रखें। मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए Allah Hafiz.